वर्दी पहनकर रौब दिखाने वाले पुलिसकर्मी के कई मामले आपने सुने होंगे, लेकिन यूपी के bareilly से एक ऐसा मामला सामने आया है जिसे सुनकर आप दंग रह जाएंगे। मामला कुछ ऐसा है कि पुलिस की वर्दी पहनकर एक शख्स ने लगभग एक दर्जन महिला पुलिसकर्मियों को पहले तो अपने प्यार के जाल में फंसाया, फिर शादी का झांसा देकर अपनी हवस का शिकार बनाया। इतना ही नहीं, इस शख्स ने उन महिला पुलिसकर्मियों से लगभग दो करोड़ से ज्यादा रुपए भी ठग लिए। अब कल तक पुलिस की वर्दी पहनकर महिला सिपाहियों को अपने प्रेम जाल में फंसाने वाला ये युवक फिलहाल खुद पुलिस की गिरफ्त में है। शख्स का नाम राजन वर्मा है, लखीमपुर खीरी कोतवाली के मेदनियागढ़ का रहने वाला है।
राजन, ये बताओ अ, कैसे तुम महिला सिपाहियों को फंसाते थे?
नहीं, हम बात करते थे पहले तो।
अच्छा, तो अब तक कितनी महिला सिपाहियों को फंसाते थे?
हाँ। बस हम इतनी बात करते, बस नहीं, एक ही जगह।
है? कितनी? एक ही है। तुमने लखीमपुर में शादी भी की थी?
शादी अभी नहीं, शादी हो गई थी, अभी बंद नहीं थी।
हाँ। कितने पढ़े हुए हो? कितने पढ़े हुए हो तुम?
आठ।
ये आइडिया कैसे दिमाग में आया तुम्हारा कि हम बर्मा लड़कियों को, पुलिस कर्मियों को पटाएं?
हम कोई भी नहीं
हैं?
ये बताओ राजन, ये बताओ, ये नंबर कैसे मिलते थे?
मिले थे तभी नंबर मिला था बस।
हैं? कहाँ से मिला था?
कितनी लड़कियां सेट कर चुके अब तक?
क्यों?
कहाँ तक पढ़े हो?
तो पुलिस की वर्दी क्या दिमाग में कैसे आया तुम्हारे?
कितनी लड़कियों द्वारा लोन कितना ले चुके हैं आप अब तक?
बता दिए हम, बता दिए।
ये वर्दी वर्दी कहाँ से लाते थे?
क्यों,
किसकी वर्दी थी जो पहन के फोटो खिंचाए?
वो जब हम भर्ती कराने के लिए पैसा दिए तो पैसा भी मर गया था अयोध्या में।
अच्छा
अच्छा,
हाँ, तभी जो फोटो पड़े हुए हैं, बाकी हाँ।
अच्छा।
ठीक, चलो ठीक।
अच्छा, ये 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 बताओ, जो वो दरोगा है और जो और है?
नहीं नहीं, कोई दरोगा नहीं, कोई दरोगा नहीं,
किस तरह फंसाते थे?
कोई तरीके से नहीं फंसाते थे,
डॉक्यूमेंट कहाँ से मिलते थे आपको लड़कियों के?
कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं।
सिटी एस पी ने बताया कि राजन वर्मा के खिलाफ शहर कोतवाली में एक महिला सिपाही ने मुकदमा दर्ज कराया था। उन्होंने बताया कि थाना कोतवाली पर तेरह जुलाई दो हज़ार चौबीस को एक मुकदमा पंजीकृत किया गया था। I P C की धारा तीन सौ छिहत्तर और धोखाधड़ी के तहत मुकदमा दर्ज कराया गया था। इसमें अभियुक्त द्वारा महिला पुलिसकर्मी के साथ शादी का झांसा देकर धोखाधड़ी की गई थी। इस संबंध में अभियुक्त काफी समय से जांच का पात्र था। थाना कोतवाली पुलिस द्वारा इसकी गिरफ्तारी की गई। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार आरोपी जिन महिलाओं को टारगेट करता था उनके सरनेम वर्मा ही होते थे, ताकि सामने वाले महिला को इस पर शक न हो। यह आरोपी पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट से इन महिला पुलिसकर्मियों का डेटा निकालता था। उसे पता चल जाता था कि महिला पुलिसकर्मी की पोस्टिंग कहाँ है। अपने आप को वो पुलिसकर्मी बताता था और अपनी पुलिस की वर्दी पहने हुए की तस्वीर भेजकर उनको शादी का झांसा देकर अपने जाल में फंसाता था। उसने अपने बयान में अब तक आठ से दस घटनाओं को कबूला है। इसके खिलाफ अभी तक पांच मुकदमे सामने आ चुके हैं। अगर इस तरीके के और भी मामले सामने आए तो उनकी छानबीन करके मुकदमे दर्ज किए जाएंगे। मुख्य रूप से ये महिला पुलिसकर्मियों को ही टारगेट करता था। शादी का झांसा देकर उनके साथ fraud करने का काम करता था। जो मुकदमा थाना कोतवाली जनपद bareilly में दर्ज है, उसमें भी महिला पुलिसकर्मी के तीस लाख रुपए की धोखाधड़ी की बात है। आरोपी ने मुख्य रूप से अपने जानने वाले लखनऊ के व्यक्ति से बातचीत करके महिला पुलिसकर्मियों के आधार कार्ड और पैन कार्ड लेकर उनसे बैंक से लोन भी कराता था। bareilly के महिला पुलिसकर्मी के नाम से भी उसने लोन करवाया।
ये बात महिला पुलिसकर्मी को तब पता चली जब उसके खाते से हर महीने लोन की किस्त कटने लगी। फिलहाल आरोपी के बैंक अकाउंट खंगाली जा रही है। जो भी पुराने मुकदमे और जनपदों में भी पंजीकृत हैं, उनकी भी जांच की जा रही है।
देखिए, थाना कोतवाली पर तेरह जुलाई दो हज़ार चौबीस को एक मुकदमा पंजीकृत किया गया था। I P C की धारा तीन सौ छिहत्तर एवं धोखाधड़ी की अन्य धाराओं में मुकदमा पंजीकृत किया गया था। इसमें अभियुक्त द्वारा महिला पुलिसकर्मी के साथ शादी का झांसा देकर धोखाधड़ी की गई थी। इस संबंध में ये अभियुक्त काफी समय से वांछित चल रहा था कि कल थाना कोतवाली पुलिस द्वारा गिरफ्तारी की गई।
किस तरह से ये महिलाओं को अपना बनाता था निशाना, कितनी महिलाओं को अब तक ये झांसे में लेकर उनके साथ?
क्या मामला क्या है, किस तरीके से
देखिए, इस अभियुक्त का नाम राजन वर्मा है और जिन ये महिलाओं को टारगेट करता था उनके सरनेम वर्मा ही होते थे, ताकि जो सामने वाला व्यक्ति है उसको इस प्रकार इस तरह का शक ना हो और वो अब जो सारा डेटा है जिनको वो टारगेट करना चाहता है, जो विक्टिम्स हैं, उनका डेटा वो पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट से निकालता था। उसमें चूंकि सारी डिटेल्स रहती है कि उसकी महिला कर्मी की पोस्टिंग कहाँ है और अपने आप को वो पुलिसकर्मी बता के और अपनी जो फोटोज़ हैं, जो पुलिसकर्मी वाली फोटोज़ होती थी, उनको उनको भेज कर और अपने झांसे में फंसा।
कहाँ कहाँ घटना को अंजाम दिया सर?
अभी तक उसने लगभग अपने बयान में आठ दस घटनाओं को कबूला है, क्योंकि इसमें चार से पाँच मुकदमे पहले से पंजीकृत हैं। मुरादाबाद में दो मुकदमे पंजीकृत हैं, श्रावस्ती में है, लखीमपुर खीरी में है, थाना कोतवाली जनपद bareilly में ये मुकदमा पंजीकृत हुआ है। और भी अगर इस तरह के इंस्टेंस हो जिनमें मुकदमा पंजीकृत नहीं हुआ और इसने घटनाएं की हो तो उनकी भी छानबीन पुलिस द्वारा की जा रही
क्या अभी तक ये सिर्फ महिला पुलिस कर्मियों को ही अपना निशाना बनाता था जो लगभग एक दर्जन निकल के आई हैं, या कुछ और भी रही?
है। मुख्य रूप से ये महिला पुलिसकर्मियों को ही टारगेट करता था और शादी का झांसा देकर उनके साथ fraud करने का कार्य करता था। जो मुकदमा थाना कोतवाली जनपद bareilly में पंजीकृत हुआ है, उसने भी इसने महिला पुलिसकर्मी के साथ कुल मिलाकर तीस लाख रुपए की धोखाधड़ी की है, जिसमें वो मुख्य रूप से अपने जानने वाले एक फाइनेंसर जो कि लखनऊ बेस्ड है, उससे ये अपनी बातचीत करके और फर्जी दस्तावेज बनवा कर और लोन करवाता था। महिला पुलिसकर्मी के नाम से इसने लोन करवाए थे। तो महिला पुलिसकर्मी को पता लगा कि पर मंथ उसके खाते से लोन के नाम पर पैसे कट रहे हैं, तब वो अलर्ट हुई और उसने पुलिस को सूचित किया।
इससे पहले भी एक महिला पुलिसकर्मी साथ ही शादी का शादी कर चुका है, ठगी कर चुका है, शिकायत करने की जाए।
हाँ, जैसे इसके बयानों में स्पष्ट हुआ और पूछताछ में स्पष्ट हुआ, इसने पहले भी काफ़ी महिला पुलिसकर्मियों के साथ इस तरह की घटनाओं को कार्य किया।
क्या अब तक कई करोड़ रुपए तक की जानकारी मिल रही है ठगी की है वो?
देखिए, इसके जो भी अकाउंट्स हैं और इसकी जो भी सारी फाइनेंशियल डिटेल्स है वो निकलवाई जा रही है और जो भी पुराने मुकदमे अन्य जनपदों में भी पंजीकृत हुए हैं उनकी डिटेल्स निकाली जा रही
ये आठवीं पास था और वर्दी पहन के हर जगह, तो कैसे ये पूरा इसके दिमाग में प्लान?
है। जैसा कि अभियुक्त द्वारा बताया गया है, ये लखीमपुर खीरी के ही रहने वाले एक सुनील गुप्ता नाम के व्यक्ति के संपर्क में था, जो अपने आप को एस ओ जी किसी व्यक्ति का अपने आप को बेटा बताता था और उसके संपर्क में आने से ही पुलिस के जो रहन सहन है और पुलिस का जो कार्य करने का तरीका है उससे ये वहाँ से परिचित हुआ और उसने वहीं से अपना ये ठगी का कार्य चालू किया।